Hello everyone, my name is Pooja और आज की इस वीडियो में बात करते हैं बच्चों को पढ़ाने का तरीका क्या-क्या होना चाहिए। हम parents अक्सर इसी उलझन में होते हैं कि हम अपने बच्चे को कब से पढ़ाना स्टार्ट करें या फिर हम अपने बच्चे को पढ़ाएं कैसे, मीन्स कि उसको पढ़ाने का क्या-क्या तरीका है, क्योंकि उसको पढ़ाने भी बहुत आसान काम नहीं होता, बहुत ही टफ होता है बच्चे को बैठाना, उसे पढ़ाना और उसको उस बातों को मेमोराइज कराना, ये बहुत ही टफ काम होता है। कहा जाता है कि बच्चे अगर वन ईयर से उनको पढ़ने की हैबिट क्रिएट हो जाए तो उनका ब्रेन शार्प होता है, उनकी थिंकिंग एबिलिटी बढ़ती है। हालांकि छोटे बच्चे को, वन ईयर के बच्चे को पढ़ाना उतना आसान काम नहीं है जितना हम समझते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी पढ़ाने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, मैं प्रज्ञा को कैसे पढ़ाती हूँ। सो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। छोटे बच्चों को पढ़ाने की बात हो रही है, कोई भी ऐसा टिप है जो आपके लिए यूज़फुल हो सकता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक ज़रूर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप किस तरीके से अपने बच्चे को पढ़ाते हैं आप उसको भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। फर्स्ट, बच्चे को बोल के पढ़ाना है, मीन्स कि छोटा बच्चा है, जैसे मैंने बोला वन ईयर का बच्चा है, सिक्स मंथ के बच्चे को आप भी पढ़ा सकते हैं। जैसे प्रज्ञा वन ईयर की थी तब से उसे बॉडी पार्ट नेम या फिर वह ए से जेड तक उसे याद था। तो बच्चे अगर छोटे हैं तो उन्हें हमें पहले बोल के पढ़ाना है। वैसे भी बच्चे बोलना जल्दी सीख जाते हैं एज़ कंपेयर टू लिखना, तो हमें बच्चे को बोल बोल के पढ़ाना। बच्चे को आप गोद में ले लीजिए, ए से जेड तक पढ़ाइए या वन से हंड्रेड तक पढ़ाइए, जो भी आप पढ़ाना चाहते हैं आप उसे घूम घूम के मॉर्निंग वॉक इवनिंग वॉक के साथ खेल खेल के आप उसे पढ़ा सकते हैं, या नॉर्मल भी बच्चा बैठा हुआ है उस टाइम में भी आप बच्चे को पढ़ा सकते हैं। सेकेंड, सिलेक्शन ऑफ बुक। आपका बच्चा जिस भी एज का है उसको एज के अकॉर्डिंग बुक जरूर दीजिए। अगर बच्चा आपका सिक्स मंथ का है, वन ईयर का है, तो आप उसको पोस्टर ला के दे सकते हैं। पोस्टर के ऐसे प्रिंट होते हैं जो बच्चे नज़दीक जाके देखेंगे, अट्रैक्टिव होते हैं, या उसको वो टीयर नहीं कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग, एज के अकॉर्डिंग आप उसे इमेजेस बुक ला के आप उसे दे सकते हैं। बहुत ऐसे बुक होते हैं जो मोटे प्रिंट के होते हैं, जो फट नहीं सकते, तो आप वो बुक दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा टू इयर्स का है तो आप उसको बड़े-बड़े इमेज वाले फ़ोटो के बुक आप उसे दे सकते हैं। मीन्स कि A for apple, B for ball, उसका इमेज जो है बच्चे को क्लियर दिखना चाहिए, दूर से दिखना चाहिए। हमें बच्चे को पढ़ाने पे फोर्स नहीं करना है, बच्चे को बुक ओपन करने का सिखाना है कि बच्चे ओपन कैसे करें बुक। उसके लिए हमें जितना हो सके बच्चे को अट्रैक्टिव बुक ला के देना है और हर कुछ कुछ मंथ पे आप उसे नया नया बुक ला के देखेंगे तो उसको भी पढ़ने की क्यूरियोसिटी जगेगी। थर्ड, बुक से कराए दोस्ती। हमें बच्चे को बुक से दोस्ती कराने की सिखानी होगी। मीन्स कि अगर आपका बच्चा जहाँ भी जाए बुक को कैरी ज़रूर करे।
जब भी उसका मन हो वो बुक को ओपन करे, ओपन करने का सीखे। अगर बच्चा छोटा है तो उस टाइप का पोस्टर आप उसे गिफ्ट कर सकते हैं। जैसे बहुत बच्चे को हम खेलने के लिए टॉयज़ देते हैं, लेकिन मैं प्रज्ञा को खेलने के लिए बुक ही देती थी। जो वेस्टेड पेपर होता था वो मैं उसके सामने रख देती थी, नॉर्मल कोई पेन दे देती थी, कलर दे देती थी, उससे वो ड्रॉ करती थी। कुछ भी लिख रही है, कुछ भी ड्रॉ कर, तो उससे उसको फ्रेंड बन जाता है। जैसे हम टॉयज़ से बच्चों को दोस्ती कराते हैं, हमें एक्चुअली बुक से दोस्ती कराने की ज़रूरत है। फोर्थ, सॉन्ग के माध्यम से आप पढ़ा सकते हैं बच्चों को। मीन्स कि बच्चा कोई भी चीज़ जल्दी सीख जाता है, ये सभी हम मानते हैं, लेकिन बच्चा को अगर आप सॉन्ग के अकॉर्डिंग आप उसे पढ़ाते हैं तो बच्चे को अच्छे से मेमोराइज कर पाएंगे। जैसे मैं प्रीवियस वीडियो में बताई भी हूँ कि बच्चे को आप संडे मंडे कैसे याद कराएं। जैसे मैं याद कराती हूँ संडे मंडे ट्यूसडे, इस टाइप का नॉर्मल कोई भी सॉन्ग के माध्यम से आप उसे पढ़ा सकते हैं। मैं ए फॉर एप्पल भी सॉन्ग से उसे याद करवाई थी। तो मीन्स कि आपका बच्चा अब छोटा है, अभी वो लिख नहीं सकता है, आपकी बातों को सिर्फ कैच कर रहा है, तो जो भी चीज़ आप उसे सिखाना चाहते हैं गोद में लेके मॉर्निंग वॉक इवनिंग वॉक के टाइम में जो सिखाना चाहते हैं वो नॉर्मल कैजुअली लैंग्वेज में नहीं सिखाना है, आपको उसको सॉन्ग में कन्वर्ट करना है। फिफ्थ, स्टोरी ज़रूर सुनाएं बच्चों को। मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें मैंने स्टोरी टेलिंग के बेनिफिट्स बताए हैं, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। स्टोरी से बच्चे आपसे कनेक्ट होंगे, वो स्टोरी के माध्यम से लाइफ में होने वाले अप्स एंड डाउन्स को समझेंगे, उसके इमोशन को समझेंगे और ये भी ज़िंदगी जीने में, ज़िंदगी को अच्छे स्मूथली चलाने में बच्चों को बहुत हेल्प करेगा कि इमोशन क्या होता है, रोते हैं तो कैसा लगता है, हंसते हैं तो कैसा लगता है। ये आप स्टोरी के माध्यम से उसे सिखा सकते हैं। और स्टोरी भी उस टाइप का सिखाइए जिसमें पढ़ाने का इम्पोर्टेंस हो, पढ़ाई का क्या महत्व है, ये आप बच्चे को बता सकते हैं स्टोरी टेलिंग के माध्यम से। सिक्स, ड्राइंग। ड्राइंग आप ज़रूर कराइए बच्चों को। ड्राइंग के माध्यम से आप बहुत सारे चीज़ें आप सिखा सकते हैं, आप कलर सिखा सकते हैं, आप शेप सिखा सकते हैं, फ्लावर, लीफ, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप ड्राइंग के माध्यम से सिखा सकते हैं। इसके साथ साथ बच्चे को पेंसिल पकड़ना आप सिखा सकते हैं। ड्राइंग की ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं ड्राइंग के बेनिफिट्स क्या है। स्टार्टिंग में आप बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं कर सकते हैं, तो आप हो सके तो उसके साथ ड्राइंग करिए। ड्राइंग के भी बहुत सारे तरीके हैं, आप उसको भी ऑप्शन में ले सकती हैं। अब बच्चे थोड़े से बड़े हो गए हैं तो नेक्स्ट पॉइंट है, क्वेश्चन जरूर पूछे बच्चों से और आप भी आंसर करने की कोशिश करें। मैं यहाँ पे दोनों बातें बताई हूँ कि बच्चे जो है वो क्वेश्चन ज़्यादा करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप उसका आंसर करने की ज़रूर कोशिश करिए। मीन्स कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन खाली मत जाने दीजिए, ऐसा मत उसे बोलिए कि मुझे नहीं पता है, I don't know, ये आंसर आप उसे मत दीजिए। हो सके तो आप गूगल की हेल्प लीजिए अगर आपको नहीं पता है, क्योंकि बच्चे के क्वेश्चन जो होता है वो ज़्यादातर लॉजिकल ही होता है। ऐसा क्यों होता है, मून क्यों है, सन क्यों है, आइज ब्लिंक क्यों कर रहा है, तो ये सब के क्वेश्चन जो है वो लॉजिकल है, उसको हमें आंसर करने की कोशिश करनी चाहिए। दूसरा है कि आपको क्वेश्चन करनी चाहिए। आप बच्चे को जो भी पढ़ा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन कर सकते हैं। कि आप अगर गोद में लेके उसे पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पे भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं, कुछ मिसिंग वर्ड उसे पूछ सकते हैं, आप उससे पूछ सकते हैं कि वन के बाद क्या होता है, थ्री के बाद क्या होता है, ये आप उसे पूछ सकते हैं। या जो भी बुक रीडिंग करा रहे हैं या जो भी आप उसे पढ़ा रहे हैं, एंड ऑफ द चैप्टर आप उसे क्वेश्चन ज़रूर करें। इससे बच्चे के ब्रेन के लेवल का भी पता चलेगा। एट, बच्चे को अप्रिसिएट करें। हमें बच्चे को पढ़ाई के ड्यूरेशन में अप्रिसिएट करने की ज़रूरत है। मीन्स कि बच्चा अच्छा पढ़ रहा है, अच्छा कर रहा है, अच्छा लिख रहा है, ये सब बातें हमें बच्चे को बोलने की ज़रूरत है। कि इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पॉजिटिव वर्ड, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है किसी भी बच्चे को आगे बढ़ाने में, सक्सेस करने में। मीन्स कि आप दिन में दस बार आप अपने बच्चों के लिए पॉजिटिव वर्ड का यूज़ करिए। जितना ज़्यादा वर्ड का यूज़ करेंगे बच्चे को उतनी ज़्यादा एनर्जी आएगी, बच्चे को अप्रिसिएट करने की ज़रूरत। नेक्स्ट पॉइंट, किताबों पे फिंगर रख के पढ़ाना है। मीन्स कि बच्चे को पढ़ाने के लिए हमें उसके बुक को इंडिकेट करना है, अपने फिंगर से उसको इंडिकेट करना है कि कहाँ पे हम पढ़ा रहे हैं, कौन सा वर्ड है, उससे उसका इमेज आएगा। जैसे सिंपली अगर मैं पढ़ाती हूँ प्रज्ञा को तो मैं इसको बोलती हूँ कि C U T, C U T cut, तो इसको फिंगर से इंडिकेट करना है बच्चे को, तो बच्चे को भी पता चलेगा कि सी यू टी। अभी चलिए प्रज्ञा को पता है कि सी कैसे लिखा था, यू कैसे लिखा था, लेकिन अगर आपका बच्चा अभी ए बी सी डी लिखना नहीं जानता है तो उस टाइम में भी बच्चे को फिंगर से इंडिकेट करके ही पढ़ाने का कोशिश करिए। नेक्स्ट पॉइंट, स्टडी में हेल्प करना है। मीन्स कि बच्चा जब भी पढ़े, जब भी वो बुक ओपन करे तो कोशिश हम parents की ये होनी चाहिए कि हम एटलीस्ट उसके पास बैठे। अगर बच्चा बड़ा हो गया है, सेवन एट इयर्स का है, तो भी हमें उसके पास बैठने की ज़रूरत है। हो सकता है उसे बीच में कोई प्रॉब्लम हो या उसे समझ में नहीं आया तो हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है, वन ईयर का है, थ्री इयर्स का है, तो डेफिनेटली जब भी वो बुक ओपन करे आप उसके पास ज़रूर बैठिए और उसकी कोई भी गलती पे आप उसे बता सकती हैं या उसको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है आप उसकी हेल्प कर सकते हैं। तो जब भी बच्चा बैठे पढ़ने के लिए आप उसके पास ज़रूर बैठिए। नेक्स्ट, पढ़ाई का महत्व बताएं। मीन्स कि पढ़ना क्यों ज़रूरी है, पढ़ने के बाद हमें क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं, लाइफ में पढ़ के हम क्या हासिल कर सकते हैं, ये हम अपने बच्चे को ज़रूर बताएं। क्योंकि अगर जिसकी बेनिफिट्स बच्चे को पता नहीं होगा, उसका महत्व बच्चे को पता नहीं होगा, तो बच्चा उसमें क्यों इन्वॉल्व होगा। तो हमें सबसे पहले बच्चे को पढ़ने का महत्व बताने की ज़रूरत है। इसका एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट आप ये ले सकते हैं कि आप स्टोरी जब भी बच्चे को सुनाएं तो उसमें स्टोरी में आप स्टडी से रिलेटेड स्टोरी सुनाएं। ऐसा ज़रूर इस स्टोरी में होना चाहिए कि स्टोरी में जो भी लीड कैरेक्टर है वो पढ़ के क्या सब किया है, वो पढ़ के क्या बना है, ये आप उसको स्टोरी के माध्यम से उसे समझा सकते हैं ईजिली।
नेक्स्ट पॉइंट, पढ़ाई का प्रेशर नहीं बनाना है। मीन्स कि बच्चे अभी छोटे हैं तो उसे पढ़ाई का प्रेशर नहीं बनाना है। जिस भी टाइम में वो पढ़ना चाहेंगे आप उसे पढ़ा सकते हैं, लेकिन कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि पढ़ाई का एक फिक्स टाइम आप बना सकते हैं। जैसे मैं प्रज्ञा को मॉर्निंग में नहीं पढ़ाती हूँ, नाइट में मैं उसे उतना ज़्यादा नहीं पढ़ाती हूँ, लेकिन आफ्टरनून में जब मैं बैठती हूँ पढ़ने के लिए तो वो भी अपना बुक ओपन करती है। तो मीन्स कि उसका पढ़ने का जो टाइम है वो आफ्टरनून में डिफाइन किया हुआ है। मीन्स कि उसको पता है कि फूड आप खा लिए हैं, सब चीज़ काम हो गया है, तो अब हमें पढ़ाई करना है। तो उस टाइम से आप भी जो भी सूटेबल टाइम होगा, जब भी आप फ्री होते हैं उस टाइम आप बच्चे को पढ़ा सकते हैं, लेकिन पढ़ाई में प्रेशर नहीं देना है बच्चों को। बच्चे को अगर नहीं पढ़ने का मन है, बच्चे को अगर खेलने का मन है तो आप खेल खेल के भी पढ़ा सकते हैं बच्चे को। अगर आपका बच्चा फिर भी नहीं पढ़ना चाह रहा है तो उसको पॉजिटिव वर्ड दीजिए, पढ़ने का महत्व बताइए, तो बच्चा डेफिनेटली बैठ जाएगा पढ़ने के लिए। Last but not the least, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है गुस्सा नहीं करना है। हम parents अक्सर क्या करते हैं कि बच्चा अगर नहीं पढ़ रहा है, नहीं लिख रहा तो हम गुस्सा हो जाते हैं, या बच्चा नहीं समझ रहा है तो हम गुस्सा हो जाते हैं, उसे एग्रेसिव हो जाते हैं कि क्यों नहीं समझ रहा है, इसका दिमाग कम है, ये बहुत सारे ऐसे वर्ड हम बोल देते हैं बच्चों के लिए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, हमें गुस्सा नहीं करना है, काम रहना है। आज नहीं समझ रहा है तो कल हमें उसे कोशिश करनी चाहिए समझाने की। अगर प्रज्ञा कोई बात अगर नहीं समझती है तो मैं हाफ एन आवर का ब्रेक लेती हूँ, उसको भी पढ़ने के लिए नहीं बोलती हूँ और मैं भी नहीं पढ़ाती हूँ, मैं भी छोड़ देती हूँ। जब वो खेल के वापस आती है और फिर मैं उस टॉपिक पे जाती हूँ तो वो ईजिली समझ जाती है। मीन्स कि अगर आपको भी इरिटेट हो गए, आप पढ़ाते पढ़ाते आप भी, बहुत लोग तो फ्रस्ट्रेट भी हो जाते हैं कि बच्चा नहीं समझ रहा, तो उसमें आपको ब्रेक लेने की ज़रूरत है, लेकिन गुस्सा नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगे या नॉर्मली उसे समझ में नहीं आ रहा, आप उसे डांट देंगे तो वहाँ पे बच्चा डर जाएगा। डर के कारण वो या तो पढ़ने के लिए नहीं बैठेगा, उसे पढ़ने का डर बैठ जाएगा। नहीं तो दूसरा सिचुएशन ये हो सकता है कि बच्चा आपसे कोई क्वेश्चन ना पूछे। मीन्स कि उसको लगेगा कि अच्छा हम कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो सामने वाला पर्सन, मदर या फादर जो भी है वो मुझे डांटेंगे, इससे अच्छा कि क्वेश्चन ही मत पूछो और बोलो कि हाँ मुझे समझ में आ गया। तो हर बात पे बच्चे को डांटना नहीं है, पोलाइटली उसे समझाना है, अच्छे से उसे समझाने की कोशिश करनी चाहिए। ये थर्टीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं प्रज्ञा के साथ करती हूँ, जो मैं आपके साथ शेयर की हूँ। तो हो सके आपके लिए इसमें से कोई एक पॉइंट भी बेनिफिशियल हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो से रिलेटेड कुछ भी पूछना होगा तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझसे पूछ सकते हैं, या कोई इसके अलावा कोई ऐसा टिप्स है जो आप अपने बच्चों पे अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली कमेंट में जाके मुझे बताइए। सो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।